सल्मान खान जलती, बिग बॉस 11 लेकर एक बार फिर से दर्शकों के सामने हाजिर होने वाले हैं 26 सितंबर को शो के लॉंच इवेंट के मौके पर सल्मान ने कई बातों का खुलासा किया बिग बॉस एक अक्टूबर को टीवी पर ओन एर होने वाला जा रहा है तीन महीनों तक सल्मान के साथ बिग बॉस के घरवालों को देखना काफी दिल्चस्प होगा शो की चर्चा के साथ ही खबर यह भी है कि सल्मान ने इसे होस्ट करने के लिए हर एपिसोड 11 करोड रुपे फीस रहे हैं हाला कि इस सवाल पर कलर्स के CEO राजनायक ने कहा वो इतने सस्ते में नहीं आते सल्मान ने इस सवाल पर कुछ नहीं बोला लॉंच के मौके पर सल्मान ने कहा कि हर बार वो इस शो को होस्ट करने से मना कर देते हैं लेकिन अंत में उन्हें वापस आना पड़ता है सल्मान ने एक और बात का खुलासा किया कि उनका शो में होना ही टिया पी आने की असली वज़े है सल्मान ने इस मौके पर उनके बेस्ट पडोसी के बारे में सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि मेरे माता पिता मेरे से नीचे वाले फ्लो पर रहते हैं और दो ही मेरे सबसे बेस्ट परोसी हैं। इसके अलावा आ रही ख़बरों के मुताबिक सल्मान खान बिग बॉस होस्ट करने के लिए हर एपिसोड के 11 करोर रुपे ले रहे हैं। इस सवाल पर कलर्स के CEO राजनायक ने कहा, सल्मान खान इतने सस्ते में नहीं आते। हाला कि इस सवाल पर सल्मान ने कुछ नहीं बोला। लॉंच के मौके पर सल्मान ने बताया कि बिग बॉस टीवी का सबसे अच्छा शो है। उन्हें शो का कॉंसेप्ट बहुत पसंद है। उन्होंने खुलासा किया कि बिग बॉस सीजन रिंग 5 उनका फेवरेट रहा है। बता दी कि एक अक्टूबर से ओन्या होने वाले इस पॉपुलर शो के घर की फोटो पिछले दिनों वाइरल हुई थी। बिग बॉस रिंग 11 के घर की ये तस्वीर हैश बिग बॉस एक एक नाम के टिफ्ट पेज पर शेयर की गई है। इसमें बताया गया है कि बिग बॉस के दो हाउस हैं। स्टूडियो को फिर से डिजाइन किया गया है और इसमें कुछ नई फीचर भी जोड़े गए हैं। बताया जा रहा है कि इस सीजन में बिग बॉस के घर में एक अंडरग्राउंड जेल भी बनाया जाएगा। यदि बिग बॉस के घर की ये फोटो असली है तो इस रियालिटी शो के कंटेस्टंट अगले तीन महीने इसी घर में रहने वाले हैं। हाल ही में शो के पहले टास्क और फॉर्मेट के बारे में खुलासा हुआ है। आ रही रिपोर्ट के अनुसार इस बार शो को दिल्चस्प बनाने के लिए कई सीक्रेट टास्क होंगे और प्यार की लुकाचिपी भी होगी। रिपोर्ट के मुताबिक बिग बॉस के घर का पहला टास्क बेहद ही दिल्चस्प होगा। जिसमें सदस्यों को परोसियों पर नजर रखनी होगी। घरवालों को एक दूसरे की जासूसी करनी होगी और फिर बिग बॉस को सूचित करना होगा। परोसी एक दूसरे कंटेस्टन्ट के सीक्रेट लीग करने पर जीतेंगे। यही वजह है कि अब तक रिलीज हुए बिग बॉस के तीनों प्रोमों में परोसी थीम ही हाइलाइट हुआ है।